हलो फ्रेंड एक बाफ फिर आपका स्वागत है कंचन लाइफ लाइन चनल पर आज हम वीडियो पर रीजोइंट न्यू टेबलेट के बारे में बात करेंगे लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दलाओं अगर आप चैनल पर नए है और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जरू सब्सक्राइब करें सांथी बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंततक जरूर देखें तो आईए हम Rejoined New Tablet के बारे में बात करते हैं यह दवा दो दवाओं से मिलकर बनी है इसका इस्तमाल Osteo Arthritis के ट्रीटमेंट में किया जाता है यह स्वेलिंग को कम करके पीड़ा और स्वेलिंग को कम करता है यह जोइंट में घर्शन को भी कम करता है इस दवा के दुशप्रभाव जैसे उल्टी डायरिया हो सकते हैं और यह साधानत रूप से अपने आप ही ठीक हो जाते हैं लेकिन अगर ऐसे दुशप्रभाव बने रहते हैं तो आप डॉक्टर से परामर्श जरूर करें यह दवा हर किसी के लिए उच्चेत नहीं हो सकती इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको कोई इलाज, इस्थिती या डिसॉर्डर है अपने चिकित्सक को और सब के बारे में और शदियों के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं साथ ही प्रेगनेट और इस्तनपान कराने वाली महलाओं को भी इस दवा का इस्तमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर परामर्श लेना चाहिए और स्टो अर्थराइटिस एक ऐसी इस्तिती है जो आपके हाथों, घुटनों, कूलों और मेरुदंड के जोईंट में पीडा, स्वेलिंग और अकडन का कारण बनती है यह दवा शुरुवाती ऐसे लक्षणों में बहुत जल्दी आराम पहुँचाती है और पुराने लक्षणों में फायदा देखने में अनेक हफ्ते लग सकते हैं अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई दवा की खुराक और अवधी पर ध्यान देते हुए इसका सेवन करें सांथ ही आपके बलड ग्लुकोज के इस्तर को बढ़ा सकता है यदि आप डाइपिटीज मरीज हैं तो अपने इस्तर की निगरानी में करें और यदि अपने डॉक्टर को जरूर बताएं कि यह दवा लेने के दो से तीन महां बाद भी आपके लक्षणों में कोई इंप्रूमेंट नहीं होता है